तो आज हम सीखेंगे calculator ऐप बनाना using H T M L C S S and JavaScript. उसके लिए यहाँ सबसे पहले मैं एक फ़ाइल बना रहा हूँ index dot H T M L जहाँ पर हमारा पूरा कोड होगा इस पेज का। And when I open this page, अभी ये पूरा पेज ब्लैंक है। तो अब हम इस पेज पे कोड करेंगे। तो एक शॉर्टकट होता है सबसे पहले कमांड प्रॉम्प्ट खोलने के लिए। तो यहाँ पर मैं सी एम डी टाइप कर देता हूँ और प्रेस एंटर कर देता हूँ अपने विंडोज़ एक्सप्लोरर के ऊपर यहाँ पर। एंड यहाँ पर हमारा कमांड प्रॉम्प्ट खुल जाता है इससे। नेक्स्ट, अगर हमारे पास विजुअल स्टूडियो कोड है और उसमें हमें अपना कोड ओपन करना है तो सिंपली हम टाइप कर सकते हैं कोड स्पेस then dot. इससे क्या होगा कि जो हमारा पूरा ये फोल्डर है ये वी एस कोड के अंदर खुल जाएगा। नेक्स्ट, हम यहाँ पर एच टी एम एल का बेसिक जो कोड होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, वो डालेंगे। उसके लिए यहाँ पर डॉक टाइप करना है एंड then enter. तो ये बेसिक एच टी एम एल का कोड होता है। कुछ बेसिक टैग्स हैं यहाँ पर, head tag, then body. Head tag में हमारे मेटा टैग्स होते हैं बेसिकली। जैसे यहाँ पर एक टाइटल टैग है, तो ये टाइटल टैग का एक ओपनिंग टैग होता है एंड then closing tag होता है। तो क्लोजिंग टैग के लिए हम less than symbol then slash use करते हैं। एंड जो ओपनिंग टैग होता है ये यहाँ पर हम great less than और ग्रेटर देन सिंबल के बीच में जो टैग का नेम होता है वो हम यहाँ पर अपना नेम देते हैं। तो जैसे कि अभी यहाँ पर इसका टाइटल डॉक्यूमेंट है, तो यहाँ पर हम रिफ़्रेश करते हैं पेज, तो यहाँ पर अभी टाइटल हमारा डॉक्यूमेंट हो गया। क्योंकि अगर हम एक calculator ऐप बना रहे हैं तो इसका टाइटल चेंज कर देता हूँ calculator एंड then save करते हैं इसको। तो हमारा यहाँ जो टाइटल है calculator हो चुका है। उसके बाद बॉडी, बॉडी हमारा वेबसाइट का मेन पार्ट होता है जहाँ पर हम अपने H T M L elements जो हम वेबसाइट में एक्चुअल में डिस्प्ले करना चाहते हैं वो सब इसके अंदर आता है। तो सबसे पहले मैं एक इनपुट फील्ड बना रहा हूँ calculator के लिए। हम बेसिकली इसमें दो इनपुट फील्ड बनाएंगे जहाँ पर यूज़र अपने नंबर्स एंटर करेगा, दो नंबर, एंड उसके बाद हम चार बटन्स बनाएंगे, plus minus divide and multiply, जो हमारे चार बेसिक ऑपरेशंस होते हैं calculator के। तो <clears throat> ये मैंने एक इनपुट टैग बनाया एंड इनपुट टैग इनपुट टैग को यहाँ पे क्लोज़ कर दिया। तो एक वेबसाइट है डब्ल्यू थ्री स्कूल जो कि बहुत अच्छा रेफरेंस है किसी भी H T M L tag को तुम्हें यहाँ पे सर्च करना है तो यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन दी होती है। तो अगर मेरे को H T M L input देखना है तो यहाँ पर H T M L input types दिए हुए हैं। तो यहाँ पर हम यूज़र से डिफरेंट डिफरेंट मतलब टाइप डिफाइन कर सकते हैं so that user can enter only in that particular type. For example यहाँ पर इनपुट टाइप एक पासवर्ड हमें दिखा रखा है तो यहाँ ट्राई it your self पे क्लिक कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर एक इनपुट टाइप है जो कि है पासवर्ड। सो पासवर्ड टाइप कर रहे हैं मैं तो इनपुट टाइप में इसमें पासवर्ड की फॉर्म में दिख रहा है। हमें नंबर्स एंटर करवाने हैं तो इसीलिए हम यहाँ पर टाइप जो रखेंगे हमारा नंबर रखेंगे, नंबर ओके। एंड एक हम इसको आईडी देंगे इनपुट को। आईडी किसी भी एलिमेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए होती है पूरे हमारे कोड में, एंड ये एक पर्टिकुलर एलिमेंट की यूनिक ही हो सकती है, रिपीट नहीं हो सकती। एक एलिमेंट की एक ही आईडी होती है और किसी आईडी किसी और इन एलिमेंट की आईडी सेम भी नहीं हो सकती। तो अगर मैं इसको अब आईडी दे रहा हूँ इनपुट 1, सेव करते हैं यहाँ पर और हमारे कोड में देखते हैं तो यहाँ पर एक इनपुट फील्ड अब बन के आ गई है। अब हमें नेक्स्ट एक और इनपुट फील्ड चाहिए तो इसी को कॉपी पेस्ट कर, कर रहा हूँ मैं नीचे। एक शॉर्टकट होता है उसके लिए ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो अगर मैं दबाऊंगा तो ये पूरी लाइन कॉपी होके नेक्स्ट लाइन में आ जाएगी। तो ये पूरा कॉपी हो गया अब हमारा। तो अब मेरे को दूसरा इनपुट बनाना है तो इसकी आईडी तो सेम हो नहीं सकती, तो इसलिए ये हो गया इनपुट 2। अब इसको सेव करते हैं एंड रिफ्रेश किया तो यहाँ पर अब एक इनपुट फील्ड और बन चुकी है। एंड यहाँ पर अब मैं प्लेस होल्डर टेक्स्ट दे रहा हूँ। प्लेस होल्डर टेक्स्ट एक हिंट टाइप टेक्स्ट होता है जो कि हम यूज़र को बताते हैं कि यहाँ पर उसे क्या एंटर करना है। तो यहाँ पर जैसे मैं लिखता हूँ एंटर नंबर, सेकेंड वाले में भी यही लिख देते हैं एंटर नंबर। तो यहाँ रिफ्रेश करा पेज, <clears throat> यहाँ भी एंटर नंबर, यहाँ भी एंटर नंबर, तो दोनों जगह एंटर नंबर जो है हमारा आ गया है। उसके बाद हम डिव टैग यूज़ कर रहे हैं।
डिव टैग बेसिकली एक ब्लॉक बनाने के लिए यूज़ होता है कि हमारा ये एक पूरा ब्लॉक बन गया है। इस ब्लॉक के अंदर हमारी दो इनपुट फील्ड है। तो ये ब्लॉक कैसे बना, अब हम इसको चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एक ऑप्शन होता है, उसमें जाएंगे। उसके बाद यहाँ लेफ़्ट में एक छोटा सा ये टूल है इंस्पेक्ट टूल, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इसके बाद इन पे क्लिक करते हैं इनपुट फील्ड्स पे। तो यहाँ देखो एक डिव है एंड ब्लू एरिया हमारा पूरा यहाँ से यहाँ तक हाईलाइट हो रहा है। तो हमारा ये एक पूरा डिव मतलब ब्लॉक टाइप बन गया। इसके अंदर हमारे दो फील्ड्स हैं, input one and input two. And then इसके बाद हमें चाहिए बटन्स। तो बटन्स के लिए भी एक ब्लॉक बना लेता हूँ मैं। मैंने डिव बना लिया है। <clears throat> यहाँ पर मैंने बटन लिखा है, बटन का क्लोजिंग टैग आ गया। बटन में अब हमें प्लस करना है, तो मैंने यहाँ पे प्लस लिख दिया इसके अंदर। तो कॉपी पेस्ट करने के लिए अब नीचे इसको और कॉपी करूँगा मैं, तो ऑल्ट शिफ्ट डाउन एरो, वही सेम हमने पहले किया था, वन टू थ्री, तीन बार कर दिया। उसके बाद माइनस, डिवाइड और मल्टीप्लाई। तो ये हमारी चार बटन्स यहाँ पर इस टाइप से आ गए। इसके बाद हम देखेंगे कि इसको स्टाइल कैसे करना है और इसमें जावास्क्रिप्ट कैसे ऐड करनी है सो that हमारा calculator पूरा फंक्शनल हो जाए एंड एकदम अच्छे से काम करे।